नमस्कार मित्रों, आज के इस वीडियो में हम एक LPP सॉल्व करेंगे और वो simplex method से करेंगे। वैसे इस LPP को ग्राफिकल मेथड से भी सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन एक नया मेथड और आता है जिसको हम बोलते हैं simplex method, और आज इस LPP को हम simplex method से सॉल्व करेंगे। तो आपको एक LPP दे रखा है जिसमें आपको objective function three x one plus two x two दे रखा है और इसे आपको मैक्सिमाइज करना है। कंस्टेंट आपके पास दे रखे है x one plus x two less than equals to four, x one minus x two less than equals to two, और ये नॉन नेगेटिव कंस्टेंट आपके पास है। तो जब भी हम simplex method से सॉल्व करते हैं, सबसे पहले हमें इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो मैं इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर देता हूँ। स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ता है, जो इनइक्वलिटी होती है उसको इक्वेशन में चेंज करना पड़ता है। तो दो कंस्टेंट आपके पास हैं, ये नॉन नेगेटिव है, इसको कंसिडर नहीं करेंगे एक बार। इन दोनों कंस्टेंट को हम इक्वेशन में चेंज करेंगे और इसके लिए हमें नया वेरिएबल इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, क्योंकि x one plus x two, अब देखिए लेस देन इक्वल्स टू है, इसको आप इक्वल्स टू बनाना चाहते हैं तो आपको लेफ्ट साइड में कुछ ना कुछ ऐड करना पड़ेगा। और सपोज हमने एक वेरिएबल ऐड किया एस वन, और ये ऐड करने से आपके पास इनइक्वलिटी बैलेंस होकर इक्वेशन बन जाती है। इसी तरीके से दूसरा करेंगे आप x one minus x two, इसमें भी लेस देन इक्वल्स टू है, तो आपको लेफ्ट हैंड साइड में कुछ ऐड करना पड़ेगा और उसको मैं ले लेता हूं एस टू, और ये आपके पास हो गया इक्वल्स टू टू। इन एस वन और एस टू को हम स्लेक वेरिएबल बोलते हैं, जो हमने नए इंट्रोड्यूस किए हैं। और अब हमारे पास चार वेरिएबल हो गए, एक हो गया एक्स वन, एक हो गया एक्स टू, एक हो गया एस वन, एक हो गया एस टू, और चारों के चारों आपके पास जीरो से बड़े हैं। तो ये आपके पास हो गए कंस्टेंट, और इसी तरीके से आपके पास ऑब्जेक्टिव फंक्शन भी अब चेंज होगा। तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन आपके पास बन जाएगा three x one plus two x two already है, दो वेरिएबल थे, दो वेरिएबल हमने ऐड किए तो उनका भी आप ऐड कर दीजिए zero S one plus zero S two, ये आपके पास ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो गया है। तो ये करने से आपके पास अब जो LPP है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गई है। और जब हम इसको simplex method से सॉल्व करने जाएंगे तो ये टेबल जो मैंने बना रखी है इस तरीके की टेबल आपको बनानी पड़ेगी। और इस टेबल में एंट्री किस तरीके से करेंगे उसको ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैं एंटर कर रहा हूं सी जे, सी जे मतलब कॉफिशिएंट ऑफ ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इनको बोलते हैं प्राइसेस। तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन हमारे पास ये रहा, इसके कॉफिशिएंट क्या क्या है वेरिएबल के, यहाँ एक्स वन का है थ्री, एक्स टू का है टू, एस वन का जीरो और एस टू का जीरो। ये एंटर करने के बाद आप बी पर आइए। बी, बी मतलब बेसिक वेरिएबल, तो बेसिक वेरिएबल यहाँ पर क्या लिया जाएगा, अगर एक्स वन और एक्स टू जीरो हो तो एस वन की वैल्यू फोर आएगी, और एक्स वन और एक्स टू जीरो हो तो एस टू की वैल्यू टू आएगी। तो हमारे पास बेसिक वेरिएबल जो नए वेरिएबल हमने इंट्रोड्यूस किए हैं वो होंगे, तो इनका नाम रख देता हूं एस वन और एस टू। और S1 और S2 मतलब बाकी के जीरो। बेसिक वेरिएबल का मतलब यही होता है कि जो वेरिएबल बेसिक है और उसके अलावा वेरिएबल जीरो होंगे, उनकी वैल्यू जीरो होंगी, तो x1 और x2 zero होंगे। तो उस केस में s1 की वैल्यू आ रही है फोर और s2 की वैल्यू आ रही है टू, ये फिल करेंगे। और इसके बाद आप बेसिक वेरिएबल की प्राइसेस फिल करेंगे। तो s1 और s2 आपके पास बेसिक वेरिएबल है, इनकी प्राइसेस अगर आप देखेंगे तो जीरो और जीरो आपके पास आ रही है। ये एंट्रीज करने के बाद ये सिंपल सी मैट्रिक्स वाली एंट्रीज है कि x1 first equation में x1 का कोफिशिएंट क्या है वन, x2 का कोफिशिएंट क्या है वन, s1 का कोफिशिएंट क्या है वन, s2 का कितना है zero. S2 is not present there, that's why the coefficient of S2 will be zero. In second equation, coefficient of x1 is one, coefficient of x2 is minus one, coefficient of S1, since S1 is not there, that's why coefficient will be zero, and S2, the coefficient of S2 will be one. So this is, these are the entries we have to fill in the table. Now we have to calculate Zj minus Cj, this one. And how it is calculated? See, Cj are there, Cj is this. You have to multiply this with this one and one. X1 के जो भी कोफिशिएंट्स हैं इनके साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, then Cj, फिर x1 की प्राइस आपको माइनस करनी पड़ेगी। मतलब मैं बहुत डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, आप इसको कैलकुलेट किस तरीके से करेंगे एक मैं बता देता हूँ। जीरो के करस्पॉन्डिंग वन है तो zero into one plus again zero के करस्पॉन्डिंग वन है तो जीरो इंटू वन, और x1 के करस्पॉन्डिंग प्राइस है थ्री तो minus three, so this is minus three. तो ये वैल्यू आपके पास आ जाएगी माइनस थ्री। सिमिलरली आप और कैलकुलेट करिए, इनको अगर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे और फिर टू माइनस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा माइनस टू, ये कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास जीरो आ जाएगा, और ये करेंगे तो भी आपके पास क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से Z J minus C J आपके पास आपने निकाल लिया। और Z J minus C J कहाँ काम आता है? ये हमारे पास काम आता है कि जो आपके पास बेसिक वेरिएबल है, अब उसमें से किसी एक को हटाया जाएगा, किसी एक को लाया जाएगा, और नए आने वाला वेक्टर कौन सा होगा वो डिसाइड करता है Z J minus C J. और वो होता है कि इनमें से मोस्ट नेगेटिव कौन सा है, which one is the most negative? Most negative is minus three. So corresponding to minus three is x one, so x one is the new entering vector. This is new entering vector in, in basic, basic के अंदर एंटर करेगा। तो बेसिक के अंदर दो ही वेक्टर हो सकते हैं, एस वन और एस टू ऑलरेडी थे, अब एक्स वन एंटर कर रहा है। जब एक्स वन एंटर कर रहा है तो किसी एक को बाहर जाना पड़ेगा, तो वो आउटगोइंग वेक्टर निकालने के लिए हम यहाँ पे क्या निकालते हैं, X B divide by X I, मतलब जो आपके पास एंटरिंग वेक्टर आ रहा है और जो ये आ रहा है इसको आप डिवाइड करिए, मतलब four divide by one which is four, two divide by one which is two. तो जो स्मॉलेस्ट होता है, जो स्मॉलेस्ट होता है वो आपके पास इनकमिंग वेक्टर होता है, सॉरी आउटगोइंग वेक्टर होता है। तो देखिए यहाँ पे टू स्मॉलेस्ट है, जो रेशियो में जो सबसे स्मॉल नंबर आता है तो उसके करस्पॉन्डिंग आपके पास एस टू है, तो एस टू आउटगोइंग होगा और एक्स वन इनकमिंग होगा। तो देखिए अब नई टेबल किस तरीके से लिखी जाएगी। सबसे पहले देखो S one as it is, क्योंकि एस वन तो ना आउटगोइंग है ना इनकमिंग है, this is already there in basic. S two is outgoing and X one is incoming, so नया वेरिएबल आ जाएगा एक्स वन। अब देखिए बाकी की एंट्रीज किस तरीके से होगी। C J this will be same three two zero and zero. इधर वाला सी जे किसका आएगा, जो बेसिक वेरिएबल है उन्हीं की प्राइसेस आएगी। एस वन की जीरो है, एक्स वन की हमारे पास थ्री है। अब देखिए आपका नया वेरिएबल आया एक्स वन, सबसे पहले आप एक्स वन को फिल करिए, तो एक्स वन सेकेंड नंबर पर है तो ये नंबर आपके पास वन बनेगा और ऊपर वाले को आपको बनाना जीरो। जैसे मैट्रिक्स बनती है ना आइडेंटिटी मैट्रिक्स, तो इसमें टू बाई टू का मैट्रिक्स बन रहा है। टू बाई टू में पहला वन जीरो होगा फिर जीरो वन होगा, क्योंकि एक्स, एक्स वन हमारे पास बाद में आ रहा है तो उसकी कंडीशन इस तरीके से बनेगी, तो उसको बनाना जीरो वन। और इसको बनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं ध्यान से देखिए, यहां पर हमारे पास क्या था, ये एक्स वन में हमारे पास था वन और उसको हमने वन ही लिखा है। तो एक्चुअली हमने क्या ऑपरेशन किया है, हमने जो ये लाइन थी इसको मैंने वन से डिवाइड किया है, तो वन से डिवाइड करने पर सेम रहती है, तो बाकी नंबर्स को भी आप डिवाइड करिए वन से। आपको नई टेबल में थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा क्योंकि वहां पे वन से डिवाइड नहीं होगा फिलहाल, या वन से डिवाइड आ रहा तो मैं सारी एंट्रीज इसी तरीके से लिख देता हूँ, माइनस वन, जीरो और वन। और चूंकि आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाने के लिए मैंने इसको जीरो बना दिया था, और ध्यान से ऑब्जर्व करिए यहाँ पर आपके पास जीरो नहीं था, वन था। तो याद करिए एलिमेंट्री ऑपरेशन किस तरीके से इनवर्स निकाला जाता है। तो यहाँ पर जीरो किस तरीके से लेके आया, आ सकते हैं, अगर मैं इसको are to consider करूं और इसको मैं आर वन कंसिडर करूं, मुझे आर वन के इस पोर्ट पर जीरो चाहिए, तो ये कैसे आ सकता है जब मैं R one minus R two करूंगा। तो बेसिकली मैं R two minus R one करके ये आर वन लिख रहा हूं। तो देखिए आपको माइनस करना, तो फोर माइनस टू इस जगह पर आएगा four minus two which is two, यहां पर zero, one minus one zero, one minus minus one which is two, one minus zero which is one, zero minus one which is minus one. ये एंट्रीज आपको इस तरीके से करनी, मतलब एलिमेंट्री ऑपरेशन में आप इस नंबर को जीरो बनाना चाहते हैं, आप इस नंबर को वन बनाना चाहते हैं।
तो अकॉर्डिंगली वन बनाने के लिए आपको किससे डिवाइड करना पड़ेगा और आपको R1 को एडजस्ट करने के लिए R1 में x1 के करस्पॉन्डिंग जीरो लाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वो एलिमेंट्री ऑपरेशन से आपको देखना है। अच्छा, अब हमें नया एंटरिंग वेक्टर निकालना है और एंटरिंग वेक्टर के लिए हमें C J Z J minus C J निकालना पड़ेगा। तो उसका तरीका फिर से सेम, सी जे के जो ये दो प्राइसेस हैं इसको करस्पॉन्डिंगली मल्टीप्लाई करेंगे तो zero into zero three into one, मतलब मैं ये कैलकुलेट कर लेता हूँ, zero into zero plus three into one, ये तो जेड जे हुआ है, माइनस करस्पॉन्डिंग वैल्यू थ्री, ये आपके पास इससे माइनस करोगे तो ये आपके पास हो गया जीरो। फिर आप एक्स टू के साथ करेंगे तो zero into three minus three minus two, this is minus five, check it, zero into two plus three into minus one and minus two which is minus five. Again multiply this, this is zero and this is zero. So most negative will be the entering vector, minus five is the most negative, and this is the new entering vector, that is x2 is new entering vector, this is entering vector. Okay, entering vector का हमें पता चल गया, लेकिन आउटगोइंग कौन होगा? वैसे तो देखा जाए तो S1 ही होगा। अगर आप कोई कंपटीशन में कर रहे हैं तो आपको इधर वाला रेशियो कैलकुलेट करने का जरूरत नहीं है, लेकिन अगर, अगर आप कहीं पर लिख रहे हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपके पास है तो आपको लिखना पड़ेगा। तो उस केस में आपको आउटगोइंग वेक्टर भी निकालना पड़ेगा। और आउटगोइंग वेक्टर किस तरीके से निकाला जाता है? X B minus X I, मतलब एक्स आई का काम अब ये करेगा, एक्स बी का काम ये करेगा। तो टू को टू से डिवाइड करिए वन, फिर माइनस वन को टू से डिवाइड करिए। देखो नेगेटिव जब आता है या फिर जीरो आता है तो डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, ऑब्वियसली ये आपके पास स्मॉलेस्ट रेशियो आएगा। तो इसके करस्पॉन्डिंग आपके पास एस वन है, तो एस वन आपके पास क्या हो गया, एस वन आपके पास हो गया outgoing vector. Now this is outgoing vector. Okay, अब फिर से आप नई टेबल बनाएँगे तो सीजे की प्राइसेस आपके पास सेम रहेगी, तो three two zero and zero. यहां पर सीजे एस वन की जगह आपके पास आ रहा है एक्स टू और यहां आपके पास एक्स वन ऑलरेडी है। इनकी प्राइसेस लिखिए, एक्स टू की प्राइस है टू, एक्स वन की प्राइस है थ्री। अब आप एक्स टू पहले लिखेंगे, एक्स टू पहले लिखेंगे, इसका मतलब आप क्या है, यहां पर देखिए X two two and minus one, X two upper side में आ रहा है, तो आपको वन और जीरो बनाना पड़ेगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स की तरह। वन और जीरो आपने बना लिया।
किसको, टू और माइनस वन को। मतलब अब बाकी एंट्रीज फिल करने के लिए क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पर टू था, आपने लिख दिया वन, तो आपने टू से डिवाइड किया है, तो पूरे को टू से डिवाइड कर दीजिए, तो यहाँ पर आ जाएगा one, zero by two which is zero, two by two which is one, and one by two is one by two. This minus one, two से डिवाइड करिए minus one by two. Again अब आप क्या करना चाहते हैं, आप इसको जीरो बनाना चाहते हैं, and how it is possible. अगर मेरे पास इसको मैं are to मान लूं, इसको मैं आर वन मान लूं, are to में मुझे इसके करस्पॉन्डिंग जीरो चाहिए, तो कैसे पॉसिबल है? मैं R two plus R one divide by two करूंगा तो जीरो आ जाएगा। तो यही ऑपरेशन करके आपको ये फिल करना है, मतलब आर वन को टू से डिवाइड करके are to में ऐड कर देना है। तो यहाँ टू से डिवाइड करिए वन और आर वन में ऐड कर दीजिए, तो टू डिवाइड बाई टू, मतलब देखिए टू ये आपका are to है और आर वन के इसको टू से ये ऑपरेशन, are to का कंपोनेंट are one का component two, one by two से मल्टीप्लाई किया, so this is three. Similarly two से डिवाइड करिए, इसमें ऐड करिए, ये आपके पास आएगा वन, ये आपने ऑलरेडी फिल कर दिया, जीरो होना चाहिए, ये यहाँ पर आ जाएगा वन बाई टू और ये आ जाएगा one minus one by two which is one by two. तो ये एंट्रीज आपने फिल कर ली। अब देखिए Z J minus C J, तो Z J minus C J आपके पास क्या होगा, आप फिर से मल्टीप्लाई करिए, ये प्राइसेस हैं, इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई करिए और फिर माइनस कर दीजिए। So two into zero, three into one minus three which is zero, two into two, three into zero minus two, three minus two which is, uh, two minus two which is zero, and this one is, okay, let me calculate, hmm. two into corresponding value 1 by 2 plus 3 into 1 by 2 minus 0. So this is 1, 1 plus 3 by 2 is 5 by 2. So write it here. Next 2 को minus 1 by 2 से multiply करिए, plus 3 को 1 by 2 से करिए. So this is minus 1 and this is 3 by 2 minus 0. So this is, uh, minus, which is 1 by half. So all are positive. Zj minus Cj all are positive. Once they are positive, you got the solution. What is the that solution? This one. मतलब x2 का वैल्यू आपके पास 1 है, x1 का वैल्यू आपके पास 3 है। So final solution will be X one का वैल्यू थ्री और एक्स टू का वैल्यू आपके पास वन। स्लैक वेरिएबल का वैल्यू जीरो होगा क्योंकि वो बेसिक में नहीं है, जो बेसिक में नहीं होता उनको जीरो कंसिडर करते हैं। So this is the solution of the LPP and what is the maximum value of z? Put it here. So max z equals to 3 into 3 plus 2 into 1, which is 11. This is your answer. I hope you got the method, and if you like it, please know, let me know in the comment section. Thank you. Have a nice day.